तो फाइनली हमें मिल चुके हैं अपने mister money in the bank यानी कि ऑस्टिन थ्योरी। और अब ऑस्टिन थ्योरी कभी भी एक साल के अंदर अपना money in the bank Roman Reigns के ऊपर कैश इन कर सकते हैं। अब ऑस्टिन थ्योरी ये कब और कैसे करेंगे मैं आपको बताता हूँ। इस वीक के स्मैकडाउन में roman reigns आ रहे हैं और ये पहले से अनाउंस हो चुका है कि undisputed WWE universal champion Roman Reigns SmackDown में आ रहे हैं। अगर roman reigns स्मैकडाउन में आएंगे तो brock lesnar भी आ सकते हैं और अगर brock lesnar और roman reigns एक साथ आएंगे तो इन दोनों के बीच में ब्रॉल हो सकता है और इस ब्रॉल में ज्यादा चांसेस यही है कि roman reigns को brock lesnar इंजर्ड कर सकते हैं। तो क्या इस मौके का फायदा उठा के ऑस्टिन थ्योरी अपना money in the bank cash in कर सकते हैं या नहीं? क्या स्मैकडाउन में ऑस्टिन थ्योरी अपना money in the bank cash in करके अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन बन पाएंगे या नहीं? ये सारे सवालों का जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए दोस्तों, अब करते हैं हम लोग वीडियो को शुरू और जानते हैं कि स्मैकडाउन में क्या होगा। अगर brock lesnar roman reigns के ऊपर अटैक करते हैं, क्या ऑस्टिन थ्योरी अपना मनी इन the bank आके कैश इन करेंगे या नहीं? जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि स्मैकडाउन में roman reigns रिटर्न आ रहे हैं। roman reigns काफी टाइम के बाद स्मैकडाउन में रिटर्न आ रहे हैं और अब फाइनली एक बार फिर से roman reigns और brock lesnar का फेस ऑफ होगा। इन दोनों का फेस ऑफ जब भी होता है तब इन दोनों के बीच में एक ब्रॉल होने के चांसेस होते हैं और इस ब्रॉल में ज्यादातर brock lesnar roman reigns के ऊपर भारी पड़ते हुए नजर आते हैं। तो मुझे यही लगता है कि इस फेस ऑफ में the blood line एक बार फिर से brock lesnar के ऊपर अटैक करने की कोशिश करेगी और इस अटैक में brock Lesnar the blood line को काफी बुरी तरीके से पीटेंगे। brock lesnar roman reigns के ऊपर भी अटैक कर सकते हैं और इस मौके का फायदा उठाएंगे ऑस्टिन थ्योरी, क्योंकि ऑस्टिन थ्योरी अब mister money in the bank है और wwe अपने फैंस को सरप्राइज देने के लिए और wwe की टीआरपी को बढ़ाने के लिए wwe ये भी कर सकती है कि स्मैकडाउन में ही ऑस्टिन थ्योरी का money in the bank cash in हो जाए और उसके बाद ऑस्टिन थ्योरी बन जाए अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन। अगर ऐसा हुआ तो आप लोग बोलेंगे कि summerslam में जो roman reigns और brock lesnar का मैच हो रहा है तो वो क्या होगा? तो मुझे लगता है कि summerslam में जो roman reigns और brock lesnar का मैच हो रहा है और अगर मनी इन the bank इससे पहले कैश इन हो गया तो फिर summerslam 2022 में हमें देखने के लिए मिलेगा triple threat match Brock Lesnar versus Roman Reigns versus Austin Theory के बीच में। अब आप लोग बोलेंगे कि बॉबी लैशली और ऑस्टिन थ्योरी का मैच भी summerslam में हो रहा है तो उसका क्या होगा? तो मुझे लगता है कि वो मैच कैंसिल हो जाएगा और फिर बॉबी लैशली को कोई और सुपरस्टार आके यूनाइटेड स्टेट टाइटल के लिए चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि फिर ऑस्टिन थ्योरी जाएंगे roman reigns और brock lesnar के मैच में और summerslam 2022 का मेन इवेंट होगा triple threat match Roman Reigns versus Austin Theory versus Brock Lesnar और ये मैच होगा अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग क्या चाहते हैं, क्या ऑस्टिन थ्योरी इस वीक के स्मैकडाउन में अपना money in the bank cash in करके अनडिस्प्यूटेड चैंपियन बन जाए या नहीं, और क्या summerslam में आप लोग ट्रिपल थ्रेट मैच देखना चाहेंगे या नहीं? कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए thank you and good bye.